ज्योतिष एक विज्ञान है और इसे गहराई से समझा जाए तो जीवन में बदलाव संभव है। तो आइए मैं करूंगी आपकी हर समस्या का समाधान। श्रेष्ठ वही है जिसमें दृढ़ता हो, जिद नहीं। अर्थात दृढ़ता हमें स्थिरता और संगठितता सिखाती है, वहीं जिद हमें आत्मसमर्पण और स्वार्थपरता की भावना डालती है। इसलिए जिद न करें और दृढ़ता रखें। नमस्कार, मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस YouTube channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ 8 जनवरी सोमवार का दैनिक राशिफल। सबसे पहले बात करते हैं पंचांग की, तो पौष मास के कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि आज है, जो कि रात्रि ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट तक रहेगी। उसके बाद त्रयोदशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। अनुराधा नक्षत्र भी आज ही के दिन आ रहा है, जो कि रात्रि दस बजकर दो मिनट तक रहेगा। उसके बाद ज्येष्ठा नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज वृश्चिक राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। मानस योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड दोपहर एक बज के तीस मिनट से तीन बजे तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय सुबह सात बज के तीस मिनट से नौ बजे तक रहेगा। दिशाशूल आज पूर्व दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो दूध पीकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे और शुरू करते हैं आज का दैनिक राशिफल। आज मैं व्यापार वृद्धि के कुछ विशेष उपाय लेकर आई हूं, तो वो आप जानने के लिए वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहिए। शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा और सुगमता पूर्वक संपन्न होगा। परंतु आज के दिन अपने कार्यों को सावधानी से करें, मन में स्थिरता का भाव बनाए रखें। किसी भी बात को लेकर बहुत ज़्यादा टेंस होना आज के दिन आपके लिए हानिकारक हो सकता है। यात्रा में अपनी सामान का विशेष रूप से ध्यान रखें और अति भावुकतावश अपनी गोपनीय बातों को किसी के साथ शेयर न करें। आपको पीले वस्त्र, चने की दाल, हल्दी और सोने की कोई भी वस्तु लेकर पुरोहित के पैर छूकर उसे अवश्य दान करनी चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अपने कार्यों को थोड़ा सा सावधानी के साथ करें। लव रिलेशनशिप में आज आपको धोखा मिल सकता है। किसी का भी चयन करने से पहले उसके बारे में पूरी जांच पड़ताल कर लेना आपके लिए बेहतर रहेगा। लाइफ पार्टनर के साथ ट्यूनिंग बिगड़ सकती है, इसीलिए उसके साथ भी आपको वाणी के हिसाब से संयम रखते हुए आगे बढ़ना होगा, तभी वैवाहिक जीवन का सही आनंद आज के दिन आप प्राप्त कर पाएंगे। व्यापारी वर्ग नए कार्यों की शुरुआत से बचे और रूटीन में चल रहे कार्यों को पूर्ण करने का प्रयास करें। भगवान शिव के मंदिर में हर बृहस्पतिवार को अवश्य जाएं और उन्हें पीले फूल, पीला चंदन अवश्य चढ़ाएं। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आपको अपने कार्यों को सफलतापूर्वक संपन्न करने के लिए मित्रों की आवश्यकता पड़ सकती है, परंतु मित्रों का चयन करते समय सावधानी रखें। आज के दिन कोई भी ऐसी बात न कहें जिससे आपके अपनों का मन आहत हो जाए। सावधानी पूर्वक अपने कार्यों को करें, वरना प्रतिद्वंदियों को आपके कार्यों में नुकसान लाने का मौका मिल जाएगा। आज के दिन वर्क प्लेस पर अधिकारियों के विश्वास में रहकर अपने कार्यों की रणनीति बनाएं। आप प्रत्येक मंगलवार को चावलों को दूध से धोकर उन्हें जल में प्रवाहित कर दें। ऐसा करने से आपके व्यापार में आ रही परेशानियां जल्द ही समाप्त हो जाएगी। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं कर्क राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आपको अपने शिक्षा, अध्ययन, अध्यापन पर कंसंट्रेशन बढ़ाना चाहिए। आपका डिस्ट्रैक्शन दूसरी चीज़ों पर अधिक रहेगा और पढ़ाई में कम रहेगा, इसीलिए आप अपने ध्यान को केंद्रित कर अपनी पढ़ाई में आगे बढ़ने का प्रयास करें। कोई भी कार्य जल्दबाजी में करने से बचें। कलाकारों को सोच समझ कर निर्णय लेना चाहिए, क्योंकि भविष्य में इस निर्णय पर बहुत कुछ डिपेंड करेगा। आप दूध में शहद मिलाकर उसे मंगलवार के दिन मंदिर में दान अवश्य करें। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं सिंह राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन फाइनेंशियली अपनी चीजों को व्यवस्थित रखें। आज के दिन कोई भी ऐसा बड़ा खर्चा न करें जिससे फाइनेंशियल कंडीशन बिगड़ जाए। आकस्मिक खर्चे जरूर आएंगे, पर बजट देखकर चलेंगे तो इन खर्चों का निर्वहन कर पाएंगे। आज के दिन मां के साथ बहस से आपको बचना होगा। वर्क प्लेस पर भी अकेले ही आपको अपने कार्यों को पूर्ण करना होगा। अपने आत्मबल को बढ़ाने का प्रयास करें। आपको प्रत्येक रविवार को गुड़ और गेहूं बंदरों को अवश्य खिलाने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा केसरिया, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं कन्या राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। कुछ कार्य आपके सावधानी से करने पर सरलता से संपन्न हो जाएंगे, तो कुछ कार्यों में रुकावट आ सकती है। आज के दिन डिसीजन मेकिंग को स्ट्रांग रखें। कोई भी डिसीजन ऐसा न लें न लें जिससे आपको कठिनाइयों का सामना करना पड़ जाए। आज के दिन राजनीतिज्ञों के लिए इतना अच्छा नहीं है, संभल कर रहने की आवश्यकता है। सात हरी मिर्च, सात नींबू लेकर माला बनाएं और उस दुकान में वहां पर टांगें जहां पर ग्राहक की निगाह पड़े। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः पारिवारिक परिस्थितियां आज आपके लिए सुदृढ़ बनती हुई दिखाई देगी। आज के दिन कुटुंब में मान सम्मान बढ़ेगा। यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। छोटे भाई बहनों का लाभ आज के दिन आप भरपूर उठाएंगे। आर्थिक स्थिति उन्नत होगी। गुड़ से बनी मिठाइयां अपने घर पर ही तैयार करके उसे प्रसाद के रूप में अपने इष्ट देव को चढ़ाएं। इसके बाद उसे निर्धन लोगों के बीच में बांट दें। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर। आपकी राशि में आज के दिन चंद्रमा गोचर भ्रमण करेंगे, अतः मन मस्तिष्क को शांत रखते हुए अपने कार्यों को करने का प्रयास करें। कोई भी कार्य जल्दबाजी में करने से आपको बचना होगा। अपने कार्यों में आ रही बाधाएं समाप्त हो जाएगी। आज के दिन लाभ की स्थितियां आपको भरपूर देखने को मिलेगी। अपने व्यापार की वृद्धि के लिए सदैव गणेश जी की पूजा आराधना करें और उन्हें दुर्वा और मोदक जरूर अर्पित करें। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा पांच। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपकी खर्च की स्थितियों को बढ़ा सकता है। अपने खर्चों को थोड़ा सा नियंत्रित करके चलने का प्रयास करें। कोई भी कार्य जल्दबाजी में करने से बचें। छात्रों के लिए आज का दिन मनवांछित परिणामों से भरा रहेगा। व्यापारी वर्ग सोच समझकर निर्णय लें। कच्चे सूत को केसर के घोल में भिगोकर रंग दें और फिर इसे अपने कार्यस्थल पर बांध दें। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं मकर राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आकस्मिक धन लाभ की परिस्थितियां आज आपको अपने जीवन में देखने को मिलेगी। कार्य दृढ़ता से पूर्ण होंगे। आज के दिन सेल्फ कॉन्फिडेंस इंक्रीज रहेगा। आज के दिन छात्रों को थोड़ा सा संभल कर रहने की आवश्यकता है। व्यापार में वृद्धि होगी और रिस्की कामों में किया गया इन्वेस्टमेंट आज आपके लिए लाभदायक साबित होगा। अपने व्यवसाय के स्थान पर शुक्ल पक्ष में गुरुवार के दिन आप हल्दी और केसर से 12 गोमती चक्र पर तिलक लगाकर कपड़े में बांध कर रखें। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन सावधानी से आपको अपने कार्यों को पूर्ण करना होगा। पिता के साथ बहस बिल्कुल भी ना करें। वर्क प्लेस पर अधिकारियों से डांट सुननी मिल सकती है। आज के दिन यात्राएं करते समय सावधानी रखें और खुद ड्राइव करके कहीं पर भी ना जाएं। लक्ष्मी नारायण के मंदिर में हर शुक्रवार को गुड़ और चना जरूर बांटें। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके लिए भाग्यवर्धक रहेगा। आपके कार्य सुचारू रूप से संपन्न होंगे। आज के दिन आप आउट ऑफ वे जाकर किसी अजनबी की सहायता से मन को शांति पहुंचाएंगे। आज के दिन आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस इंक्रीज होगा और सामाजिक मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। पुराने मित्रों से मुलाकात आपकी पुरानी यादों को तरोताजा कर जाएगी। शनिवार को पीपल के पेड़ से एक पत्ता तोड़ लाएं और उसे धूप बत्ती दिखाकर दुकान की गद्दी में जिस स्थान पर आप बैठते हैं उसके नीचे रख दें। सात शनिवार तक ये कार्य लगातार करें। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा छह। तो ये है 8 जनवरी सोमवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्पदोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।